दोस्त, जैसे मैंने आपको polkadot का मूवमेंट बताया था, एज it is ही आपको देखने को मिला है। पहले मैंने आपको बोला था हमारा टारगेट 8.5 का होगा, फिर 8.9 का होगा, ऐसे ही करते करते हम 10 पॉइंट तक जाएंगे ईजिली। उसके बाद आपको मिड रेंज का टारगेट मिलेगा 17 से लेके 20 डॉलर का। लॉन्ग टर्म में आपका टारगेट 60 से 70 डॉलर का होगा। तो आपको जो शॉर्ट टर्म के टारगेट थे वो मिल चुके हैं। अगर आपने मेरी वीडियो देख के बाइंग करी है तो आप प्रॉफिट में होंगे, और अगर आपने अभी तक बाय नहीं करा तो कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है आपके बाइंग के लिए, ये हम कवर करेंगे इस वीडियो में। साथ में मांटा का और एक्सआरपी के बारे में भी हम बात करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखेगा ताकि आपको हर एक कॉइन का मूवमेंट अच्छे से समझ आ सके। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अगर हम polkadot के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको 8.99 के रेंज में देखने को मिलता है, 7.1% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसके हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 8.30 से लेके 9.00 के रेंज में देखने को मिलता है। मतलब अभी जो polkadot है वो अपने पीक रेंज के साइड में है। मार्केट कैप 12 बिलियन का है और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन और बढ़ेगा, जिससे इसका प्राइस भी ग्रो होगा। ये चीज़ें मैंने पहले ही कवर कर दिया था जब बॉटम में हमारी बाइंग हुई थी 3.6 से लेके 3.8 के रेंज में। अब अगर इसके हम 24 आवर में ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो ये आपको 400 मिलियन का देखने को मिलता है। जैसे जैसे इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी इसके प्राइस में आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। सर्कुलेटिंग सप्लाई 1 बिलियन के ऊपर है, टोटल सप्लाई भी 1 बिलियन के ऊपर है, मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में इसकी सप्लाई आती रहेगी। अब अगर आप फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं polkadot के बारे में तो इसकी इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम, डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। जो हमारी बाइंग होगी यहाँ पे वो होगी इस अपने टारगेट के लिए, और आप देख सकते हैं कि 7 डेज़ का ही लो आपको 7.6 का मिला है, जहाँ पे हमारी बाइंग हुई थी। अब इसके बारे में अगर आप और भी जानना चाहते हैं डिटेल में तो इसके अबाउट में आपको मिल जाएगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे, देखते हैं डॉट, मांटा और एक्सआरपी के मूवमेंट को। तो आप देख सकते हैं अब हम आ गए हैं ट्रेडिंग व्यू पे। पहले हमने डॉट का 4 आवर के टाइम इंटरवल लिया हुआ है, इसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि हमारी कैंडल्स ने सपोर्ट लिया है 200 के ईएमए का, आपकी यहाँ पे एंट्री हो जाएगी और इस एंट्री के बाद आपको कंटिन्यूसली अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैंने आपको पैटर्न के वाइज बताया था कि यहाँ आपको असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। जैसे ही हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे आपको टारगेट जो है वो 8.5 का, 8.9 का, ऐसे करते करते 10 डॉलर तक का टारगेट मिलेगा। तो एज it is आपको मूवमेंट देखने को मिला है। हमारे ईएमए के अकॉर्डिंग भी आपको बुलिश मूवमेंट देखने को मिलेगा। अभी इसका पीक रेंज का टारगेट नहीं हुआ, जैसे जैसे मार्केट में वॉल्यूम आ रही है आपको रिकवरी देखने को मिल रही है। अभी भी देखिए आपको यहाँ बाइंग के ही वॉल्यूम देखने को मिलती है, पर हमने एक रेजिस्टेंस यहाँ फेस करना है क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी रिकवरी हो चुकी है। अब अगर इसके हम डेली टाइम इंटरवल की बात करें कि डेली के अकॉर्डिंग आपको कैसा मूवमेंट मिलेगा, एंट्री आपकी मस्ट इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप सही प्राइस पे बाय करेंगे तभी आप उसको अच्छे प्राइस पे सेल करके अपना अच्छा प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं डेली के अकॉर्डिंग भी मैंने आपको बताया था कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का लेवल ये है, सपोर्ट लेवल हमारा ट्रेंड लाइन था, तो अभी हमने इसका ब्रेकआउट दिया है। वापस से हम रीटेस्ट करने आ सकते हैं 8.5 के लेवल का, जो कि पहले हमारा टारगेट था, उसी को अब हम एज ए सपोर्ट यूज़ करेंगे। तो आपकी जो एंट्री है वो इसके नियर अबाउट होगी। यहाँ से अगर हम आपके टारगेट की बात करें तो टारगेट आप 9.5 का 10 डॉलर तक का रख सकते हैं। इससे पहले देखिए जैसे आपको मूवमेंट देखने को मिला है यहाँ पे कि मार्केट में रिकवरी के बाद करेक्शन होता है, रिकवरी के बाद करेक्शन होता है, वैसे ही रिकवरी के बाद करेक्शन होगा जहाँ पे आप इसको बाय करेंगे, क्योंकि वॉल्यूम अभी डिक्रीजिंग साइड में है तो करेक्शन आना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा आपकी जो पहली एंट्री है वो 8.5 पे होगी, अगर आपने बॉटम वाली एंट्री मिस कर दी थी 3.6 से लेके 3.8 वाली, और जिन लोगों ने 3.6 3.8 पे बाय करा है उन्होंने होल्ड करना है, एटलीस्ट उनको यहाँ पे 10x का टारगेट मिले तब वो अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अभी जिन्होंने बाय करना है वो अपना सेफ साइड 2x से लेके 3x का टारगेट रखेंगे, और जिन्होंने बॉटम में बाय करा है उनका 10x का टारगेट होगा। अगर हम इन केस इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर देंगे तो हायर हम इस लेवल तक डंप हो सकते हैं, तो आप यहाँ पे डीसीए कर सकते हैं। मतलब आपने ध्यान में रखना है आपकी पहली एंट्री 8.5 पे होगी और डीसीए 8 डॉलर के अराउंड होगी। अब अगर यहाँ पे हम XRP की बात करें तो XRP में आप देख सकते हैं मैंने बाइंग कराई थी यहाँ पे जब इसका प्राइस था 0.50 के नीचे। अब उसके बाद से आपको कंटिन्यूसली मार्केट में रिकवरी देखने को मिली है और यहाँ पे आपको गोल्डन क्रॉस देखने को मिला है जो कि इसके प्राइस को लेके जाएगा कम से कम तो 0.67 के रेंज में। तो आप देख सकते हैं उसी डायरेक्शन में इसका जो प्राइस है वो मूव हो रहा है। अब जैसे एक रिकवरी के बाद यहाँ करेक्शन हुआ है, फिर रिकवरी हुई है, वैसे ही एक करेक्शन होगा, फिर आपको रिकवरी देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं हमारे EMA शो कर रहे हैं कि हम बुलिश हैं। हालांकि जितनी दफ़ा अच्छी बाइंग की वॉल्यूम आती है आपको बड़ी ग्रीन की कैंडल देखने को मिलती है। आप इजीली अपना जो टारगेट है वो डेढ़ डॉलर का दो डॉलर का रख सकते हैं XRP में। जब देखिए कोई भी बात नहीं कर रहा था XRP के बारे में या इथेरियम के बारे में, तब मैंने आपको बोला था कि अभी बिटकॉइन की हाविंग आ रही है, बिटकॉइन का ETF आ रहा है, जिस वजह से बिटकॉइन का प्राइस ग्रो कर रहा है। अब जो ETF आएगा वो बिटकॉइन के बाद इथेरियम का आएगा और XRP का आएगा। तो टाइम है आपको इथेरियम को और XRP को बाय करने का। अगर आप मुझे फॉलो करके बाइंग करते होंगे तो आप हर एक ट्रेड में प्रॉफिट में होंगे, आपका लॉस हो ही नहीं सकता। अगर आप वीडियो को स्किप करके देख रहे होंगे तब आपको एग्जैक्ट बॉटम या आपका टारगेट क्लियर नहीं हो रहा होगा, तब आपका लॉस हो सकता है। अदरवाइज मैं भी सेम ही ट्रेड लेता हूँ, मेरा लॉस नहीं होता तो आप लोगों का लॉस कैसे हो सकता है। अगर आपको कुछ नहीं समझ आता तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Premium Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्रिप्टो में प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको नहीं पता तो आप कुछ टाइम तक हमारा प्रीमियम ज्वाइन करके सीख सकते हैं, फिर आप अपने अकॉर्डिंग अपना ट्रेड सेटअप डिज़ाइन कर पाएंगे। अब अगर हम मांटा की बात करें तो मांटा में आपको यहाँ पे फॉलिंग एज का पैटर्न फॉर्म होता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि बुलिश पैटर्न है। यहाँ पे अगर हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे तो आपको ईजिली जो है वो 3.2 का, 3.5 का और ऐसे करते करते 7 से 9 डॉलर तक का टारगेट मिलेगा।
देखिए ये न्यू प्रोजेक्ट है, जब से इसकी लिस्टिंग हुई है आपको इसके प्राइस में कोई खास ग्रोथ देखने को नहीं मिला और मार्केट में अच्छी वॉल्यूम भी नहीं आई है, इसलिए आपको अगर बॉटम मिलता है 2.5 के रेंज में तो आपकी बाइंग हो जाएगी। टू डॉलर के अराउंड भी आप इसको बाय कर सकते हैं। और अगर आपके पास बिल्कुल भी मांटा की बाइंग नहीं है, क्योंकि काफ़ी देर से मैं आप लोगों को वीडियो के थ्रू अपडेट कर रहा था मांटा को बाय करो, तो एक एंट्री आपकी करंट प्राइस पे भी हो जाएगी। मतलब देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, अगर आपके पास पहले से बाइंग है तो आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं दूसरी एंट्री के लिए। अगर आपके पास बिल्कुल भी होल्डिंग नहीं है मांटा की तो आप 2.8 के रेंज में भी बाय कर सकते हैं। 2.6 में 2.8 में कोई खास फ़र्क नहीं है, क्योंकि जो हमारा टारगेट रहने वाला है वो रहने वाला है यहाँ से 2x का। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।